दोस्तों कैसे हैं आप सब? उमीद करता हूँ कि सब अच्छे होंगे आज की इस इंटरस्टिंग वीडियो में हम बात करने वाले हैं और नियों हीरो पेशन एक्स टेक 110 के बारे में इस बाइक से लेटेड आपके सबी सवालों के जवाब इस वीडियो में हम आसान शब्दों में देने वाले हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि बाइक से रिलेटेड इस चैनल पर वीडियोस मिलती रहती है सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लें इसके फ्रांट लुक के बारे में तो front look में मिलता आपको fully LED का setup साथ की आपको DRA LED का भी features देखने को मिलता है 110 CC segment में सबसे based bike अगर कहीं जाए तो hero patient x take bike होगी क्योंकि इसमें आपको मिलता है smart x connect का features और fully digital meter console देखने को मिलता है और headlamp का setup आपको fully LED का देखने को मिलता है और indicator मिलता है आपको hero के लेमर x take वाला जिसमें की आपको halogen bulb का company ने इस्तमाल किया है बाकी look और design आप देख सकते है video screen मिलता है आपको all black hero की branding मिल जाती है और look और design कुछ इस परकार से front का देखने को मिलता है बाकी आप देखेंगे side से तो कुछ इस परकार से आपको यहां पे 80y 100 का आपको front में टूब्लेस टायर देखने को मिलता है 31 mm का आपको suspension मिलता है मटगालाट को dual tone में देखने को मिल जाता है suspension आपको टेलिस्कोपी suspension देखने को मिलता है बाकी आप देख सकते हैं फ्रेंस नमबर प्लीड की पत्ती मिल जाती है हेडले मिलता आपको split में यहां बात करने इसके pricing को लेकर तो pricing around हमारे यहां इसका पॉंडोर सारूम प्राइस 94 के अप्रोक्स में है और यदि आप लेना चाहते हैं तो आप contact करें आपको यहां पर यहां पर फिचर से देखने को मिल जाता है और handle bar आप देखेंगे तो कुछ इस परकार साब को मिलेगा पेशन का आपको यहां पर टेंक कावल में 3D में लोगों देखने को मिल जाता है और x-tech को company ने इस तरह mention किया है जो कि आप देख सकते हैं white और black के combination में यहां पर mention किया है बाकी color option आप देख सकते हैं इसका racing rate color जो कि आप देख सकते हैं programate fi का आपको यहां पर 19.9cc का आपको यहां पर engine मिल जाता है और के अगर बात की जाए तो 10 PS का आपको power मिलता है और 9 NM का आपको निटेट मिटेंट टोर के देखने को मिल जाता है top speed अगर बात की जाए तो 100 का मिल जाता है परती एक घंटा में और look और design कुछ इस प्रकार साब को भी देखने को मिलता है यह में तो अगर हम बात कर लें इसके gear speed के बारे में तो 4 e-speed gearbox का setup देखने को मिलता है F5 programming engine आपको देखने को मिल जाता है side stand cut off engine का features कुछ इस प्रकार साब को देखने को मिलता है magnet कबने में आपको hero की branding और legard company footage मिल जाता है इस bike में आपको rear look आप देखेंगे तो यहां पे आपको LED light का features देखने को मिलता है बागी आप rear में आपको tire 100 by 80 का देखने को मिलता है 17 इंची का आपको wheel से मिल जाता है monosock absorber adjustable five point आपको देखने को मिल जाता है और exhaust अगर बात के जाए तो company आपको single provide करती है ग्रेव हिंडल भी आपको मिला हुआ single provide करती है बाकिर दूर से आप देखेंगे तो कुझ इस वरकार से look और design देखने को मिलता है इस bike का white graphics अहलका देखने को मिलता है hero की branding tail panel में साथी दोस्तो i3S की branding भी इस bike में आपको देखने को मिलता है जो की बहुत अच्छी बात है fuel tank capacity 10 लेट के अप्रोक्स में देखने को मिल जाता है minimum down payment करके इस bike का फिरांस करा सकते है में मिलता है दोस्तो अगली वीडियो में और इंट्रेस्ट के अप्रोक्स में इंट्रेस्ट आपको लग जाएगा उमीद करता हो कि आज के वीडियो पसंद आया thanks for watching